अगर आप अपने फ़ोन के keyboard में फ़ोटो लगाना चाहते हैं या keyboard में आप कोई दूसरी theme लगाना चाहते हैं, आपका जैसे ये सिंपल keyboard दिख रहा है, इस keyboard को आप कुछ इस तरीके से आप यूनिक बनाना चाहते हैं, आपका जो keyboard है ये आपको अच्छा नहीं लग रहा है, इसको आप थोड़ा सा डिज़ाइन में बनाना चाहते हैं, तो इसको आप कैसे करेंगे, इसमें आप photo वगैरह कैसे लगाएंगे, इसका theme kaise chenge करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में इस तरीके से आपको आना है। देखिए इस तरीके से सेटिंग में आपको आना है, इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से सेटिंग ओपन होगी। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आइएगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे आइएगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट का, या हो सकता है आपके फ़ोन में यहाँ पे keyboard एंड इनपुट के नाम से हो, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में ओपन होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए मैनेज keyboard का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे मैनेज keyboard पे क्लिक करना है। मैनेज keyboard पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में आ जाएगा। ऊपर यहाँ पे आपको आपका जो जी बोर्ड है वो आपको दिखेगा। अगर आपका ये जी बोर्ड पहले से ऑफ है, इसको आपको यहाँ से ऑन कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे ये यहाँ पे ये जी बोर्ड लिखा है, यहाँ पे आपको टैप करना है। यहाँ पे जैसे टैप करेंगे या इसको क्लिक करके ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में ओपन होगा। यहाँ पे नीचे तरफ देखिए आपको यहाँ पे एक theme करके सेटिंग देखने को मिल रही है, आपको इस theme पे क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पे theme पे क्लिक करने के बाद आप अपनी photo लगाना चाहते हैं या किसी की भी photo आप लगाना चाहते हैं तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इस तरीके से ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप जो भी आप अपनी photo लगाना चाहें आप अपनी इस तरीके से photo सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नीचे नेक्स्ट बटन मिलेगी, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे ऊपर आपको ब्राइटनेस एडजस्ट करने के लिए आएगा, जितना आप ब्राइट, ब्राइटनेस keyboard का बना, लगाना चाहें उतना ब्राइटनेस आप यहाँ पे लगा सक, कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से। इसके बाद नीचे डन बटन पे आप क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपका जो keyboard था देखिए कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पे नीचे कीबोर्ड बॉर्डर का ऑप्शन आ रहा है, अगर आप कीबोर्ड बॉर्डर ऑन करके रखना चाहें तो कर सकते हैं, ना करना चाहें ना कर सकते हैं। इसके बाद नीचे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपका जो keyboard है, आपके keyboard में आपकी photo यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। लेकिन मान लीजिए कि अगर आप यहाँ पे कोई दूसरी photo आप मतलब नहीं लगाना चाहते हैं, आप यहाँ पे कोई जो सिस्टम की जो डिफ़ॉल्ट theme होती है उसको आप लगाना चाहते हैं, नीचे यहाँ पे आपको बहुत सारी theme देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पे आप किसी भी theme पे इस तरीके से आप क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे आपकी वो theme यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। यहाँ पे आपको बहुत सारी theme देखिए इस तरीके से देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप theme पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। नीचे तरफ आपको बहुत सारी theme मिलेगी, जो भी theme आपको पसंद हो वो theme आप यहाँ पे इसको क्लिक करके इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे अप्लाई बटन के लिए आएगा, अप्लाई पे क्लिक करिएगा तो आपकी जो theme है वो अप्लाई हो जाएगी। दोस्तों इस तरीके से आप अपने keyboard को यूनिक बना सकते हैं। keyboard में आप कोई भी photo लगा सकते हैं या keyboard का जो theme होता है उसको आप डिजाइन वाला theme आप।